नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news और मैं हूं आपके साथ रुचिका राज। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, लालू प्रसाद यादव को अब रिम्स से दिल्ली के AIIMS में शिफ्ट किया जाएगा। उनकी तबीयत अचानक से बिगड़ गई, जिसके बाद ये फैसला लिया गया कि अब उनको रांची के रिम्स से दिल्ली के AIIMS में शिफ्ट किया जाएगा। बता दें कि सोलह तरीके की बीमारी से लालू प्रसाद यादव ग्रसित हैं और इसके बाद अचानक से उनकी तबीयत जब बिगड़ी तो ये एक बड़ा फैसला लिया गया है। खास जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी अनुराग जुड़े हुए हैं। अनुराग, जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव बीमार चल रहे हैं, लगातार डोरंडा कोषागार मामले में हाल ही में सिविल कोर्ट ने एक फैसला सुनाया, इसमें पांच साल की जेल और साठ लाख का जुर्माना दिया गया, लेकिन इसके बाद लगातार लालू प्रसाद यादव की तबीयत खराब रह रही है। रिम्स में अभी तक भर्ती थे और अब AIIMS शिफ्ट किया गया है, क्या वजह है?
पिछली बार याद होगा जब lalu yadav की तबीयत बिगड़ी थी, दरअसल उस वक्त भी वो चारा घोटाला के मामले में सजा काट रहे थे और रिम्स में भर्ती थे, इलाजरत थे।
हम्म जी
उस वक्त उनकी तबीयत काफ़ी बिगड़ गई थी और उस उस वक्त भी उन्हें दिल्ली AIIMS भेजा गया था। और एक बार फिर ये बड़ी खबर है और ये बड़ी खबर जो lalu yadav के सबसे भरोसेमंद हैं, सबसे करीबी है भोला यादव, उन्होंने ये जानकारी दी है और कहा है कि रिम्स प्रबंधन की ओर से ये लिखकर कहा गया है कि इन्हें AIIMS भेजा जाए, इन्हें AIIMS में इलाज की ज़रूरत है।
हम्म
तो ये बड़ी खबर है lalu yadav के सेहत से जुड़ी हुई, क्योंकि उनका क्रिएटिनिन लेवल, दरअसल किडनी जिस तरह से उनकी बात की जा रही थी, किडनी की बीमारी से सबसे ज़्यादा वो परेशान है और किडनी की बीमारी में लगभग, जैसा कि खबरें आई थी, अस्सी फीसदी तक जो किडनी ने उनका काम करना बंद कर दिया था, मतलब महज बीस फीसदी किडनी जो है उनका काम कर रहा है।
जी हम्म खराब बंद कर दिया है। हम्म
और इस हालात में अब जो जो रिपोर्ट्स आए हैं वो कहीं ना कहीं अच्छे नहीं हैं। lalu yadav के का क्रिएटिनिन लेवल बढ़ा है।
हम्म हम्म
और रुचिका बताएं आपको, किडनी की बीमारी से तो सबसे ज़्यादा परेशान है ही lalu yadav, और उसके अलावा उन्हें लगभग सोलह तरह की बीमारियां हैं।
हम्म
सोलह तरह की जो बीमारियां हैं, हम बताएं आपको कि उनको क्या क्या बीमारी है।
जी बिल्कुल।
दरअसल जब पिछली बार वो रिम्स में भर्ती थे और उनका इलाज चल रहा था तो इस सोलह तरह की बीमारियों के बारे में बताया गया था कि lalu yadav इससे जूझ रहे हैं। हालांकि बाद में जब lalu yadav को दिल्ली दिल्ली के AIIMS भेजा गया था और AIIMS में उनका इलाज लगातार चला था, और उसके बाद जब उन्हें जमानत मिली थी तो वो misa bharti के घर पर थे, अपनी बेटी के घर पर, वहाँ रहकर दिल्ली में लगातार वो उनका इलाज AIIMS से चल रहा था।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
तो अब इसके बाद जब आपने बताया कि जैसा कि डोरंडा कोषागार जो चारा घोटाला का जो सबसे बड़ा मामला था, जो उस मामले में उन्हें पाँच साल की सजा हुई, जुर्माना किया गया और अभी इस मामले में हालांकि जमानत पर सुनवाई होनी बाकी है, अभी थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा lalu yadav को, लेकिन इस बीच तबीयत काफ़ी उनकी ज़्यादा बिगड़ गई है।
मामले में चारा घोटाला का केस की बिल्कुल। हम्म
और हम बताएं आपको कि जो सोलह तरह की बीमारियों की बात की जा रही है कि lalu yadav को कौन कौन सी बीमारी है, तो हम आपको बताएं कि lalu yadav को डायबिटीज़ डायबिटीज़ से भी बहुत ज़्यादा परेशान है lalu yadav, और इसको लेकर, डायबिटीज़ को लेकर डॉक्टर्स उन्हें बार बार हिदायत देते रहते हैं और मछली खाने पर भी उनके रोक लगा हुआ है। दरअसल डॉक्टर से वो इजाज़त लेकर कभी कभी ज़रूर मछली खा लेते हैं lalu yadav, उसके शौकीन हैं। और उसके अलावा तमाम जो खाने पीने पर जो प्रतिबंध हैं डायबिटीज़ में लगाए जाते हैं वो lalu yadav पर है लगाया गया है। और मेडिकल की जो टीम है, जो मेडिकल बोर्ड एक बनाया गया है lalu yadav के सेहत की देखरेख के लिए रिम्स के अंदर, वो लगातार मॉनिटरिंग करती है, lalu yadav के सेहत पर नज़र रखती है। तो जो सोलह तरह की बीमारियों की हम जो चर्चा कर रहे हैं उसमें बताएं कि डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, हृदय रोग यानी हार्ट के पेशेंट भी हैं lalu yadav, किडनी की बीमारी तो उन्हें है ही है, और किडनी की बीमारी शायद सबसे ज़्यादा lalu yadav को परेशान कर रही है रुचिका। उसके अलावा किडनी में स्टोन है, तनाव यानी जो स्ट्रेस की बीमारी होती है वो भी है lalu yadav को, थैलीसीमिया है, स्ट्रेस होना लाजमी है रुचिका, जिस तरह से वो लगातार परिवार से दूर रह रहे हैं, बीच में उन्हें जमानत मिली थी, लेकिन ये जो चारा घोटाला का पांचवा मामला था, और इन इस एक एक बात और कि पांचवें मामले के बाद अब और वो मामलों में ई डी के शिकंजे में भी फंसे हैं, ई डी की तरफ से भी केस दर्ज किया गया है।
जी,
तो lalu yadav के लिए जो मुश्किलें हैं वो लगातार बढ़ती ही चली जा रही हैं।
बढ़ती जा रही हैं, बढ़ती ये मुश्किलें बढ़ रही हैं।
तो ऐसे में तनाव की बीमारी ये तो स्वाभाविक तौर पर है, उसके अलावा थैलीसीमिया की बीमारी है, पोटेशियम का बढ़ना है उनका, ये भी बीमारी है, यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, ब्रेन से संबंधित बीमारी है, यूरिक एसिड के अलावा ब्रेन से बीमारी है, कमज़ोर इम्यूनिटी है, दाहिने कंधे की हड्डी में दिक्कत है, पैर के हड्डी में समस्या है, आँख में दिक्कत है।
हम्म
तो ये जो तमाम तरह की जो बीमारियां lalu yadav की पिछले दिनों सब डिटेक्ट की गई थी जब वो रिम्स में भर्ती थे, और इन बीमारियों से वो लगातार जूझ रहे हैं। और अभी जो जिस तरह से बीच में एक खबर भी आई थी, जब उस वक्त lalu yadav शायद AIIMS में थे, उस वक्त ये खबर आई थी कि लालू, हालांकि उनका जमानत हो चुका था उस वक्त, तो उसके बाद जब ये खबर आई थी कि lalu yadav को इलाज के लिए विदेश ले जाया जा सकता है, दरअसल उनकी किडनी की जो बीमारी है काफ़ी बड़ी हुई थी, तो किडनी की बीमारी लगातार जिस तरह से उसमें इजाफा हो रहा है, अगर कहा जाए अस्सी फीसदी तक अगर किडनी काम नहीं करता है तो ये चिंता का विषय है। और अब जिस तरह से रिम्स में lalu yadav का लगातार इलाज हो रहा है, लेकिन रिम्स प्रबंधन ने अब ये फैसला ले लिया है कि उन्हें एक बार फिर से दिल्ली AIIMS भेजा जाए इलाज के लिए। तो समझा जा सकता है कि lalu yadav की सेहत ठीक नहीं है, और ये rjd के लोगों के लिए, rjd के परिवार के लिए, lalu yadav के परिवार के लिए, और साथ ही साथ उनके जो समर्थक हैं, लाखों चाहने वाले हैं, लाखों करोड़ों की संख्या में है, तो थोड़ा ये जो है विचलित करने वाली खबर है, बेचैन करने वाली खबर है। रुचिका।
जी, तो बता दें आपको कि lalu yadav कम सोलह बीमारियों से ग्रसित हैं और सबसे बड़ी बीमारी जो उनकी अभी चल रही है, जिनका ट्रीटमेंट चल रहा है, उसमें उनकी किडनी की बीमारी है, जिसमें कि अस्सी फीसदी तक किडनी खराब हो चुके हैं, जैसा कि हमारे सहयोगी अनुराग ने बताया, और बीस फीसदी ही काम कर रहे हैं। तो बेहद ही चिंता का विषय तो ज़रूर है। और इसी को लेकर के अभी वो दिल्ली AIIMS भेजे गए हैं रिम्स की तरफ से, वहाँ उनका ट्रीटमेंट चलेगा और वहाँ पर आगे क्या कुछ उनकी सेहत पे अपडेट मिलता है हम आप तक ज़रूर शेयर करेंगे। इसी के लिए आप kashish news के साथ बने रहिए और वैसी खबरों के लिए kashish news देखते रहें। धन्यवाद।